मित्रों, ये उन दिनों की बात है जब शहर नहीं थे, गांव भी नहीं थे, जब कबीले हुआ करते थे। तब ये कहानी कबीले कबीले से होती ही कान कान तक पहुंची। लोगों ने आसमान में देख देख कर कहानी कही और कहते गए। कहानी शुरू होती है वरु नाम के लड़के से। वरु अच्छा सुंदर था, शक्तिशाली था, अपने कबीले का सबसे बाका जवान भी था, लेकिन जिंदगी के कई सबक उसे सीखने अभी बाकी थे। इसलिए कबीले के शिकारी समूह का सबसे पीछे वाला सदस्य था, मतलब उसकी इज्जत कम थी, लेकिन उसे अपना बड़ा नाम चाहिए था। वरु एक दिन शिकार से लौटा तो वो थका हुआ था, भूखा था। कबीले में आकर उसने अपनी बूढ़ी दादी से खाना मांगा तो उन्होंने बताया कि वो थकी हुई हैं। फिर उसने अपनी माँ से खाना मांगा तो माँ ने कहा कि खाना खत्म हो गया है। उसने माँ और दादी पर बहुत गुस्सा किया। वह बाहर गया और कई लोगों से खाना मांगा, लेकिन किसी के घर में खाना बचा नहीं था। उस वक्त मित्रों फ्रिज भी नहीं होते थे, नहीं जो खाना संभाल कर रखा जा सके। कुछ फल रखे थे, लेकिन वरु को फल नहीं खाना था, उसे गोश्त खाना था। वो तो उसे अगले दिन ही मिल सकता था। उसे बहुत तेज गुस्सा आया। जिस कबीले में इज्जत ना हो वहां नहीं रहेगा, यह सोचकर वह हथियार उठाकर निकल पड़ा। उसने सोचा कि मैं दूसरी जगह पर जाऊंगा और तो मेरी ताकत की इज्जत होगी। उसने गुस्से में ऐसा कदम उठा लिया और नए इलाके में नए दोस्तों की खोज में निकल पड़ा। कई दिन तक फल और पत्तियों से जैसे तैसे उसने पेट भरा। तभी उसने देखा लंबा चोगा पहने एक बूढ़ा आदमी पेड़ के नीचे खड़े होकर मधुमक्खियों के छत्ते से शहद निकाल रहा है। वरु को शहद बहुत पसंद था और भूख भी बहुत तेज लगी थी। उसने उस चोगा पहने बूढ़े आदमी से खाने के लिए कुछ मांगा। बूढ़ा आदमी जब पलटा तो वरु हैरान रह गया, क्योंकि उस बूढ़े आदमी की कोई आंख ही नहीं थी। वरु के कबीले में ऐसी kahaniyan मशहूर थी कि बिना आंख वाले कबीले में जाकर कोई नहीं लौटता। पर अभी तो उसे भूख लग रही थी और वरु को पूरा डर था कि भूख से ही उसकी जान निकल जाएगी। उस बूढ़े आदमी ने ना सिर्फ शहद दिया बल्कि और भी बहुत कुछ खाने को दिया।
वरु को हैरानी थी कि इस बूढ़े शख्स ने बिना कुछ देखे उसके हाथ में सही से सामान दे रहा है। वरु का पेट भरा तो उसका डर शुरू हो गया, पर वरु को ताकत दिखानी थी। उसने ऐसा नाटक किया कि वो डरा नहीं। उसने पूछा कि आपकी आंखें क्यों नहीं हैं? बूढ़े शख्स ने बताया कि उनके कबीले में किसी की भी आंख नहीं है। वो अपनी आंख को वो अपनी नाक से ही देखते हैं। वरु ये सोचकर और भी डर गया कि बिना आंखों वाला इंसान उसे देख कैसे पा रहा है। हालांकि वह बूढ़ा शख्स मददगार था, दयालु था। उसने वरु को खाने को भी दिया और पर उसके नई पसंद की पेशकश से वरु बहुत बुरी तरह डर गया। बूढ़े शख्स ने उसे अपने साथ कबीले में चलने के लिए कहा। वरु के मना करने की हिम्मत नहीं हुई। वरु ने बूढ़े आदमी का शहद उठाया और उसके पीछे पीछे चल दिया। जैसे उसे दूर से कबीला दिखाई दिया, वरु की धड़कनें बढ़ गई। वरु पहले धीमा हुआ और फिर पहला मौका लगते ही शहद हाथ में उठाकर कबीले से उल्टी दिशा में भाग गया। वह भागता जा रहा था। उसने मुड़कर यह भी नहीं देखा कि उस बूढ़े शख्स ने पलटकर देखा भी है या नहीं। वह जितना दूर भाग सकता था उतनी दूर भाग गया। लेकिन मुसीबतें इतनी आसानी से पीछा कहाँ छोड़ती हैं। ये सबक भी अभी वरु को मिलना बाकी था। भागते भागते बहुत देर हो गई। वरु की सांस फूली हुई थी। शाम हो गई थी। वह एक झील के किनारे रुका। बहुत सुंदर झील थी, एकदम नीले रंग का साफ पानी। उसने जी भरकर पानी पिया। पास के पेड़ों से उसने फल तोड़े और पेट भरकर खाया। उसने इतना पेट भर लिया कि उसे नींद आ गई। सुबह नींद खुली तो उसने देखा आसपास कोई झील नहीं थी। झील की जगह पर रेतीला मैदान था। वो हैरान रह गया। वरु को लगा कि उसने सपना देखा है, पर उसे याद आया कि उसने तो झील का पानी पिया था, पास के पेड़ों से फल खाया था, तो ये सपना नहीं हो सकता। फिर ये क्या जादू है? कहीं उन बिना आंखों वाले कबीले वालों ने तो ये नहीं किया? कहीं वो उसे खोजते तो नहीं आ रहे? वरु यही सोच रहा था। तभी उसने देखा कि हवाएं तेज हो रही हैं, आसमान में बादल बन रहे हैं। लग रहा है जैसे बहुत तेज तूफान आएगा। उफ, ये क्या नई मुसीबत आ गई। उसने आसपास देखा तो घनी झाड़ी नजर आई। वो तूफान से बचने की कोशिश में झाड़ी में जा छिपा। झाड़ी में उसे कुछ पेड़ के तने कटे हुए दिखाई दिए। पेड़ों की छाल और रस्सी भी अरे वाह, यह तो तूफान से बचने का इंतजाम हो गया, उसने सोचा। तुरंत ही वह खंभों को बांधकर ढांचा खड़ा कर लिया। अब उसने पेड़ों की छाल उठाई, पर यह क्या, पेड़ की छाल के नीचे देखकर वह हैरान रह गया। यह अजीब से दिखने वाली चीज क्या है? वह बहुत ही अजीब किस्म के इंसान थे, एकदम चपटे जो छाल के नीचे छिपे हुए थे। गत्ते की तरह पतले हवा में उड़ जाएं। छाल के हटते ही वह जोर जोर से चीखने लगे, तुम हमें मारना चाहते हो, हमें हवा में उड़ाना चाहते हो, भागो यहां से, भागो यहां से। वरु ने देखा ऐसे एक नहीं कई लोग थे और वो लकड़ियां और छाल शायद उनके घर थे। शायद वो ऐसे ही घरों में रहते थे। उनके पास सुई की तरह पतले हथियार थे। बाप रे, ये कैसा कबीला है, इस बारे में तो कभी नहीं सुना। कहते हुए वो सिर पर पैर रखकर भाग खड़ा हुआ। उसके हाथ में भाला था, पर वह भाले से कितनों को मारता। यहां तो पूरी फौज छाल के नीचे से निकल रही थी। डर के मारे वह शहद को भी वहीं छोड़ गया। बाप रे, यह दुनिया कितनी अजीब है। पहले बिना आंखों वाला कबीला, अब यह सिकड़ी पहलवान कबीला। भागते भागते उसे तूफान का डर भी नहीं रहा। उसने दूर से देखा तो तूफान के बादल उसे जगह बरस रहे हैं। ओह ओह, तो इस तरह से झील बनती है और शायद रेतीली जगह होने से पानी सूख भी जाता है। वो चलते चलते ऐसे जगह पहुंच गया जहां तीन तरफ से नदी थी। नदी इतनी बड़ी थी कि उसे पार करना मुश्किल था। बहाव इतना तेज था कि तैर कर जाना भी मुश्किल था। वो वापस मुड़ा तो वहां बहुत से शुतुरमुर्ग दौड़ते हुए उसकी तरफ आ रहे थे। शुतुरमुर्ग पक्षी बड़े होते हैं, लेकिन वो उड़ नहीं सकते, लेकिन तेज दौड़ते हैं। इतने सारे शुतुरमुर्ग तो आज शुतुरमुर्ग से ही पेट भरूंगा, यही सोचकर वो एक पेड़ के पीछे छिप गया। सारे शुतुरमुर्ग पानी पीने आए थे, पर हैरानी इस बात की शुरुआत के शुतुरमुर्ग के बहुत सारी आंखें और पंख थे, पर बाद में आने वालों के पंख नहीं थे। वरु को इससे क्या मतलब। सारे भाग दौड़ के बाद भी वो अपना भाला साथ उठा लाया था। वह पेड़ पर चढ़ गया और एक शुतुरमुर्ग पर निशाना लगाकर भाला फेंका। निशाना चूका जरूर, पर दूसरा शुतुरमुर्ग उसका शिकार हो गया। उसने बाकी शुतुरमुर्ग के जाने का इंतजार किया, लेकिन वो शुतुरमुर्ग जा ही नहीं रहे थे, उसी के आसपास घूम रहे थे। वह पेड़ से उतरा और छिपकर थोड़ा नजदीक गया तो उसने देखा कि यह दरअसल शुतुरमुर्ग थे ही नहीं, ये एक कबीले वाले लोग थे जिन्होंने शुतुरमुर्ग का रूप बनाया हुआ था, शायद धोखा देने के लिए।
वो लोग रो रहे थे, कुछ चिल्ला रहे थे। वरु को यह समझ नहीं आया कि यह चिल्ला क्यों रहे थे, पर वो यह समझ गया कि पर वो यह समझ गया कि शुतुरमुर्ग कबीला बदला लेना चाहता था। वो भाला फेंकने वाले को खोज रहे थे। इस बार उसे सबसे ज्यादा डर लगा। वो दुम दबा कर भागा। इतना तेज कि जिंदगी में कभी नहीं भागा था। उसे एहसास हुआ कि परिवार के बीच रहकर, अपने कबीले के बीच रहकर वो सबसे ज्यादा सुरक्षित था। दुनिया अजीबो गरीब लोगों से भरी है। सबको अकेले जानना बहुत खतरनाक है, लेकिन उसे जिंदगी का सबसे बड़ा सबक सीखना अभी बाकी था। वरु पहले बिना आंखों वाले कबीले के पास से भागा, फिर गत्ते जैसे पतले बदन वाले कबीलों से भागा, फिर शुतुरमुर्ग कबीले के सदस्यों को उसने मार दिया। अब उसे डर लग रहा था कि कभी भी कोई भी कबीला आकर उसे भी मार सकता है। काश वह अपने कबीले में होता। उसे अपनी कमजोरी का एहसास होने लगा। तभी उसे छिपने के लिए एक गुफा दिखाई दी। वह गुफा में छिपकर बैठ गया, लेकिन उसकी सांस थमी रह गई। उसने देखा कि पहले से कुछ लोग गुफा में मौजूद हैं। ये किस कबीले के हैं? क्या यह दुश्मन है या दोस्त? क्या उसे बात करनी चाहिए या नहीं? यही सोचकर वह चुपचाप बैठा रहा। धीरे धीरे गुफा के अंधेरे में उसे दिखाई देने लगा। उसने देखा कि गुफा में डरी सहमी सात लड़कियां बैठी हुई हैं। वह भी सहमी हुई हैं। डरी हुई लड़कियों ने उसको खाना दिया, दोस्ती का हाथ बढ़ाया। वरु को भूख तो लगी थी, उसने चुपचाप खाना खाया तो लड़कियों ने उसे पीने के लिए पानी भी दिया। धीरे धीरे वरु और लड़कियों का डर खत्म हो गया। एक तरह से डरे हुए लोगों में दोस्ती हो गई। वो रात को उसी गुफा में रुका। सुबह दिन के उजाले में वो लोग बाहर निकले तो वरु हैरान रह गए। ये लड़कियां दरअसल सात बहनें थीं जो खूबसूरती में एक से बढ़कर एक थीं। लग रहा था जैसे परियां हो। वरु ने पूछा तो उन लड़कियों ने बताया कि वो मेमई कबीले से हैं और उनका घर बहुत बहुत दूर है। वो ये देश देखने आई थी और कुछ दिन रुककर वापस लौट जाएंगी। अगले कुछ दिन मेमई बहनों ने खूब मस्ती की। वो पेड़ पर चढ़कर फल तोड़ती थी, लताओं से झूला बनाकर झूलती थी, वो पानी में तैरती थी, झरने में नहाती थी। शाम होते ही वो गुफा में छिप जाती थी। रात के अंधेरे से उन्हें बहुत डर लगता था। धीरे धीरे उनका समूह पहाड़ी इलाके की तरफ बढ़ने लगा। वरों को हमेशा लगता था जैसे कोई कबीला आकर इन मेमई बहनों को उनसे छीन लेगा।
उसे ये बहनें अपनी संपत्ति की तरह लगने लगी। ये अलग बात थी कि मेमई बहनें अपनी रक्षा करना जानती थी। उनके हाथ में एक छोटी सी कुल्हाड़ी रहती थी, जिसे वो अच्छी तरह चलाना जानती थी। सात बहनों में सबसे छोटी थी कृतिका। कृतिका को हथियार चलाना नहीं आता था, जबकि बड़ी बहनों को आता था। कृतिका अपनी बहनों से कमजोर थी, छोटी जो थी। कृतिका को हमेशा बड़ी बहनों की सुरक्षा मिली थी, इसलिए उसे कभी डर भी नहीं लगता था। लेकिन फिर वो दिन आया जब कृतिका समेत बाकी बहनों को अपने कबीले की तरफ लौटना था। उस दिन सुबह से उन्होंने पहाड़ों के फूल इकट्ठा किए, तरह तरह के बीज जुटाए, कई तरह के फल झोली में रखे। शायद उनका कबीला पास ही था। वही वरु सोच रहा था कि शायद आज उसकी संपत्ति उससे छिन जाएगी और वो कुछ नहीं कर पाएगा। तब उसके दिमाग में ख्याल आया, उसने कृतिका की कुल्हाड़ी छिपा ली। सारी बहनें देवदार के जंगल में दाखिल होने लगी तो कृतिका को कुल्हाड़ी की याद आई। वो परेशान थी। बहनों ने उसे जल्दी से कुल्हाड़ी लेकर लौटने को कहा, लेकिन कुल्हाड़ी कहाँ मिलती, वो तो वरु ने छिपाई हुई थी। वरु भी कुल्हाड़ी ढूंढने का नाटक करता रहा। आखिरकार शाम हो गई और कृतिका रोने लगी। वरु ने बताया कि उसकी बहनें जा चुकी हैं और वह कृतिका को लेकर वहीं रहने लगा। बेचारी कृतिका वरु पर पूरा भरोसा कर रही थी, पर वरु ने तो कृतिका को अपनी संपत्ति मान लिया था। वह कृतिका को पाना चाहता था, उसे अपनी पत्नी बनाना चाहता था। कुछ दिन तक इंतजार करने के बाद कृतिका ने इसे अपनी नियति मान लिया। वरु ने कभी सवाल भी नहीं किया कि बिना कुल्हाड़ी के वो अपने घर क्यों नहीं लौट सकती। कृतिका ने भी कभी अपने मेमई कबीले के बारे में ज्यादा नहीं बताया, पर वो अपनी बहनों की खूब बातें किया करती थी। वरु की जिंदगी खूबसूरत हो गई, लेकिन वक्त हमेशा एक सा तो नहीं रहता और एक सबसे बड़ा सबक मिलना तो अभी बाकी था। कृतिका और वरु ने नई जिंदगी शुरू की। वरु के लिए कृतिका सारे इंतजाम करती थी। वहीं वरु और कृतिका मिलकर शिकार भी करते थे। जिंदगी की गाड़ी चल पड़ी थी। कृतिका को लगा कि उसकी बहनों ने उसे भुला दिया और वरु ने उसका साथ दिया है। उसके मन में एक बार भी नहीं आया कि वरु ने उसे धोखे से अपने पास रोक लिया है। एक दिन वरु शिकार करके लाया। शिकार को पकड़ने में उसे खूब भागना पड़ा, लेकिन घर में पकाने के लिए लकड़ियां खत्म हो गई थी। वरु ने कृतिका को लकड़ियां लाने को कहा।
पर शाम हो चुकी थी और कृतिका को अंधेरे में डर लगता था। उसने अंधेरे में जाने से मना कर दिया। तब वरु ने उसे पास के देवदार के पेड़ से छाल लाने को कहा ताकि खाना पकाया जा सके। पर कृतिका ने देवदार के पेड़ की छाल लाने से मना कर दिया। कृतिका ने कहा, उसके हाथ नाजुक हैं, वो देवदार की छाल नहीं छील सकती। वरु को बहुत तेज गुस्सा आया। उसने चाकू दिया और कृतिका को छाल छीलने का आदेश दिया। कृतिका ने छाल छीलने से फिर मना कर दिया, कहा कि रात को देवदार की छाल नहीं छीलनी चाहिए। दोनों के बीच बहस हो रही थी। वरु रौब झाड़ रहा था, उसे डरा रहा था। कृतिका देवदार की छाल नहीं छीलना चाहती थी, इसलिए वो कभी कोमल हाथ, कभी रात, कभी चाकू की धार तेज ना होने की बात कह रही थी। तब गुस्से में वरु ने वो छिपाई हुई कुल्हाड़ी निकाल कर दी और कृतिका को छाल छीलने का आदेश दिया। कुल्हाड़ी को देखकर कृतिका के आंखों से आंसू निकल पड़े। उसे समझ आ गया कि वरु ने उसे रोकने के लिए ही यह धोखा दिया था। तब उसने आखिरी बार वरु को एक बात कही, अगर वह कुल्हाड़ी से देवदार के पेड़ की छाल छीलेगी तो कभी नहीं लौटेगी। वरु ने भी उसे गुस्सा दिखाते हुए जबरन भेज दिया, कहा कि वह भागकर जहां भी जाएगी वह उसे पकड़ लाएगा, वह उस पर कब्जा कर लेगा जैसा उसने पहले किया है। और हाँ, यह भी धमकाया कि अगर भागते हुए पकड़ा तो उसकी बहुत पिटाई करेगा। कृतिका रोते हुए चली गई। पास के देवदार के पेड़ पर कुल्हाड़ी चलाने की आवाज आई तो वरु को अपनी जीत का एहसास हुआ। उसने जोर से बालों को झटक कर अपनी ताकत महसूस की, लेकिन इसके बाद फिर आवाज नहीं आई। उसका गुस्सा भड़का और वो तेजी से देवदार के पेड़ की तरफ भागा। उसने देखा कि देवदार का पेड़ बड़ा हो रहा है, बढ़ता जा रहा है और कुल्हाड़ी पकड़े कृतिका उसी के साथ उठती जा रही है। उसने कृतिका को आवाजें मारी, लेकिन कृतिका ने जैसे सब सुनना बंद कर दिया था। पेड़ बड़ा होता जा रहा था और नीचे वरु बेबस कृतिका को देखे जा रहा था। धीरे धीरे देवदार का पेड़ आसमान को छूने लगा। वह आकाश तक पहुंच गया। वहां मेमई बहनें कृतिका का इंतजार कर रही थी। बहनों ने कृतिका को हाथ बढ़ाकर आसमान में खींच लिया और देवदार का पेड़ वापस छोटा हो गया। कृतिका वापस अपने कबीले में अपनी बहनों की सुरक्षा में पहुंच गई थी और सभी बहनें शांति से आसमान में चमकने लगीं। मित्रों, भारत में कृतिका तारामंडल के नाम से उस समूह को पहचाना जाता है। दुनिया के लोगों के लिए यह तारामंडल है, पर कबीले वाले पर कबीले वाले इसे मेमई सिस्टर्स के नाम से जानते हैं। अक्सर जंगलों में चलने वालों को यह तारामंडल राह दिखाता है।
इसने वरु को भी राह दिखाई कि रिश्तों में जोर जबरदस्ती धमकी नहीं चलती। प्यार से कृतिका वरु के पास रुकी थी, धमकियों से दूर चली गई। यह सबसे बड़ा सबक था जिसके साथ वो अपने कबीले में लौटा और उसके बाद उसने कभी ना माँ से, ना कभी दादी से और ना किसी दूसरी महिला से बदतमीजी की। मैं बहनों ने वरु को भी रास्ता दिखाया था। मित्रों, कथा आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।